Hi guys, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से शेयर करूंगी धनतेरस पर क्या-क्या खरीदें जिससे कि सालों भर घर में सुख समृद्धि बनी रहे। पंचांग के अनुसार इस बार यानी कि 2024 में धनतेरस है 29 अक्टूबर को। दिवाली एक ऐसा फेस्टिवल है जिसका कनेक्शन साफ सफाई से है और ऐसी मान्यता है कि माँ लक्ष्मी हर घर जाती है, तो जहाँ पर साफ सफाई होती है वहाँ पर माँ लक्ष्मी जाती है। दिवाली से पहले घर की साफ सफाई ज़रूरी है। घर में गंगाजल से छिड़काव करना चाहिए। ऐसे में माँ लक्ष्मी हमारे घर में हमेशा के लिए बनी रहती हैं। गंदे घर में कुलक्ष्मी का निवास होता है और गंदगी को राहु से जोड़ा गया है, इसलिए हम दिवाली से पहले घर की साफ़ सफाई करते हैं। कुछ सामान जैसे टूटे बर्तन, फटे पुराने कपड़े, बंद घड़ी, बंद पड़े पुराने इलेक्ट्रॉनिक के सामान, इन सब चीज़ों को घर में नहीं रखना चाहिए, इससे वास्तु दोष लगता है। तो चलिए अब हम जानते हैं कि धनतेरस के दिन हमें क्या-क्या खरीदना चाहिए। तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता दूं, इसको तो आप नोट कर लीजिएगा, खील, बतासा, मूढ़ी ये आप ज़रूर खरीदिएगा। धनिया ज़रूर खरीदिएगा, धनिया को धन से जोड़ा गया है। इसके अलावा हम दिया खरीदते हैं, मोमबत्ती खरीदते हैं, लाइट खरीदते हैं। और सबसे जो मेन है जिसको धनतेरस के दिन अपने घर ज़रूर लेके आना चाहिए वो है झाड़ू। झाड़ू को माता लक्ष्मी का स्वरूप माना गया है, तो आज के दिन धनतेरस के दिन आपको झाड़ू ज़रूर लाना है, अपने घर में झाड़ू ज़रूर लाना है और झाड़ू का आपको पूजा भी करना है, तो झाड़ू ज़रूर लेके आएँ। इसके बाद जो अगला सामान है वो है चावल। चावल आज के दिन ज़रूर ख़रीदें, इससे घर में मतलब बरकत बनी रहती है, घर भरा पूरा रहता है, घर में अनाज की कमी नहीं होती है। इसके बाद जो अगला सामान है हल्दी का गांठ। आज के दिन हल्दी का गांठ ज़रूर लाएं। धनिया तो मैंने बता ही दिया है। नमक, नमक ज़रूर ख़रीदना चाहिए, भले ही आपके घर में पहले से है नहीं है। इसके बाद जो अगला सामान है वो है धातु का कोई भी बर्तन। आप चाहे तो पीतल, तांबा, किसी भी चीज़ का आप बर्तन खरीद सकते हैं, पूजा के लिए खरीद सकते हैं। धनतेरस के दिन धातु में सोना और चांदी खरीदना शुभ माना गया है, तो आप सोना और चांदी की भी खरीदारी कर सकते हैं। चांदी का सिक्का ले सकते हैं जिस पे लक्ष्मी गणेश जी की मतलब आकृति बनी होती है। और पूजा के लिए जो हम लक्ष्मी गणेश की जो मूर्ति लाते हैं वो धनतेरस के दिन ही लाना चाहिए। इसके अलावा आज के दिन आप गोमती चक्र, श्री यंत्र भी अपने घर ला सकते हैं। इसके अलावा अगर आप शंख लाना चाहते हैं तो आज का दिन मतलब धनतेरस का दिन अच्छा होता है। पूजा के लिए अगर आप कोई किताब लेना चाहते हैं वो भी ले सकते हैं। नया गुल्लक लेके आ सकते हैं, उसको मतलब मंदिर में रख के उसका पूजा करके आप उसमें सालों भर मतलब पैसा इकट्ठा कर सकते हैं। पूजन सामग्री ला सकते हैं, माता के लिए श्रृंगार का सामान।
कोई भी नया वाहन, बर्तन, संपत्ति आज के दिन आप ले सकते हैं। ऐसी मान्यता है कि आज के दिन हम जो भी खरीदते हैं, जो भी संपत्ति हम खरीदते हैं, उसमें तेरह गुना बढ़ोतरी होती है। तो धनतेरस के दिन इन सब चीज़ों को खरीदना शुभ माना गया है। तो आप भी धनतेरस के दिन इन सब चीज़ों को ज़रूर खरीदिए, जिससे कि आपकी संपत्ति में तेरह गुना बढ़ोतरी हो। I hope कि ये वीडियो आपके लिए यूजफुल हो। वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।